Hello everyone, how are you all. आज हम लोग लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट सेकंड की क्लास डिस्कस करने वाले हैं सेवन, और इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे उपनिहिति के कर्तव्य और अधिकार। क्लास सिक्स में हम लोगों ने उपनिधाता के कर्तव्य और अधिकार देखे थे। इस वीडियो में हम लोग उपनिहिति के क्या कर्तव्य और अधिकार हैं ये डिस्कस करने वाले हैं। आपके दोनों टॉपिक ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इन दोनों में कोई ना कोई आपसे ज़रूर पूछा जाएगा, लेकिन आपको ज़्यादा याद करने में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने उपनिधाता के अधिकार और कर्तव्य अच्छे से लर्न कर लिए हैं तो ये आपको अपने आप ही लर्न हो जाएंगे। जैसे उपनिधाता के जो कर्तव्य होंगे उपनिहिति के वो अधिकार होंगे, ठीक है, और जो उपनिधाता के अधिकार होंगे वो उपनिधा उपनिहिति के कर्तव्य होंगे, ठीक है। तो ये इस तरीके से कुछ चलता है। तो आप लोगों को मैंने क्लास सिक्स में उपनिधाता के अधिकार और कर्तव्य अच्छे से समझा दिए थे, और आज हम लोग class 7 में उपनिहिति के कर्तव्य और अधिकार देखने वाले हैं, ठीक है। जैसा कि यहाँ आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पर उपनिहिति के कर्तव्य बताए गए हैं, यानी duties of bailee. उपनिहिति कौन होता है आप लोगों को मालूम है, ऐसा व्यक्ति होता है जिसको सामान दिया जाता है, ठीक है, यानी इसको कोई भी माल जो है उपनिधान के तौर पे दिया जाता है। और उपनिधाता कौन होता है, वह व्यक्ति होता है जो माल को देता है दूसरे व्यक्ति को, ठीक है। तो यहाँ पे उपनिहिति का क्या कर्तव्य होगा। अब उपनिहिति हम जब भी बोलें तो आप दो एग्जाम्पल बस दिमाग में रखिएगा कि टेलर, टेलर जो है वो आपका कौन होता है, वो आपका उपनिहिति होता है, जिसके पास आप कपड़ा लेकर के जाते हो सिलने के लिए देते हो, वो वहाँ पर उपनिहिति होता है। जैसे आप ड्राई क्लीनिंग के लिए कोट लेकर के दुकान में जाते हो तो वहाँ पर जो ड्राई क्लीनर होता है वो आपका एक उपनिहिति होता है, वो आपके माल को अपने पास रखता है और एक निश्चित उद्देश्य के लिए उसे अपने पास रखता है। जब कोट आपका क्लीन हो जाता है वो वापस कर देता है आपको। या फिर दूसरा एग्जाम्पल आप रख सकते हो कि जैसे कि आपका दोस्त आपसे घोड़ा मांग करके ले गया उसकी घुड़सवारी करने के लिए, तो ये घोड़ा जो है किसके पास है, अब आपके दोस्त के पास है, तो वो एक उपनिहिति होगा, ठीक है। यही तीन एग्जाम्पल लेकर के हम इसको समझेंगे। तो पहला जो उपनिहिति का कर्तव्य है तो वो ये है कि सतर्कता का कर्तव्य, यानी उपनिहिति का ये कर्तव्य है कि वो उपनिधान की वस्तु के प्रति उचित सावधानी और सतर्कता बरते, यानी उसकी हिफाजत इस तरीके से करे जैसे कि कोई व्यक्ति अपनी वस्तु की हिफाजत करता है। तो फॉर एग्जांपल आप कोट ड्राई क्लीनिंग के लिए देते हो तो उस दुकानदार की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपके कोट की वो उचित सुरक्षा करे, देखभाल करे, उसको सुरक्षित रखे, ठीक है। और यहाँ पे एक केस भी आप लोग याद रखिएगा, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ। केस है आपका रामपाल वर्सेस गौरी शंकर का केस है। ये केस आप लोग यहाँ पे याद रख सकते हो या अपने एग्जाम में मेंशन भी कर सकते हो। ये केस है इस बात में क्या होता है कि जो आपका उपनिधाता है वो उपनिहिति को कुछ सोना देता है, यानी आभूषण देता है उपनिधान के तौर पर। लेकिन ये जो उपनिहिति वो क्या करता है कि सोने को एक बक्से में बंद करके इसमें ताला लगा देता है, उसकी चाबी जो है यहीं पे रख देता है और ये जो है बक्सा जो है निचली मंजिल में, सबसे नीचे वाली मंजिल में रख देता है, वहीं पे चाबी रख देता है और अपना जो है सबसे ऊपर चला जाता है सोने। अब रात में एक गहने जो है चोरी हो जाते हैं। तो यहाँ पर इस उपनिहिति को उत्तरदायी ठहराया गया क्योंकि इसने प्रॉपर इसकी उचित देखभाल नहीं करी थी। इसने ऐसे कमरे में ये ताला, ये बॉक्स रखा था जहाँ जो कमरा सुरक्षित नहीं था और उसकी चाबी भी, इस बक्से की चाबी भी वहीं बगल में रख दी थी। तो अब यहाँ पर क्या है, इसको इसके लिए उत्तरदायी ठहराया गया। तो ये क्लियर हो गया हमारा, ये समझ में आ गया होगा आप लोगों को। नेक्स्ट है अप्राकृतिक प्रयोग ना करने का कर्तव्य, यानी उपनिहिति का ये कर्तव्य है कि वो उपनिधान की वस्तु का अप्राकृतिक प्रयोग ना करे, यानी जो भी उसको वस्तु दी गई है उसका वो प्रयोग करे, लेकिन अप्राकृतिक ढंग से उसका प्रयोग ना करे। यदि वो ऐसा करता है और उसके पश्चात अगर उस वस्तु में कोई नुकसान होता है, कोई कमी होती है, क्षति होती है, तो फिर वो ऐसी नुकसानी के लिए उत्तरदायी ठहराया जाएगा। ठीक है, यानी फिर वो उपनिधाता को ये नुकसानी जो है उसे वापस लौटानी पड़ेगी, ये जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करना पड़ेगा उसको। नेक्स्ट है कि मिश्रण ना करने का कर्तव्य, ये भी इसका कर्तव्य है कि जो भी वस्तु उसको अपने धान के तौर पर दी गई है तो उसको वैसे की वैसी रखे, ऐसा नहीं कि उसको अपनी वस्तु में मिला ले। जैसे एक इलस्ट्रेशन था कि का जो है वो खा को आठ किलो चावल देता है, ठीक है, लेकिन खा क्या करता है, उसके जो अच्छे वाले चावल होते हैं उनको अपने मोटे वाले चावल में मिक्स कर लेता है। यहाँ पे इस मिक्स करने की वजह से जो भी उपनिधाता को नुकसान हुआ है उस नुकसान के लिए उपनिहिति उत्तरदायी ठहराया जाएगा। तो यहाँ पर इसका तीसरा यही कर्तव्य है कि जो भी उसको अपने धान की वस्तु मिली है उसका मिश्रण ना करे, यानी उसे अपनी वस्तु के साथ मिलाए नहीं। नेक्स्ट है वापस देने का कर्तव्य। उपनिहिति का ये कर्तव्य है कि जो भी वस्तु उसे उपनिधान के तौर पर दी गई है उसे वो वापस भी करे। संविदा में अगर कोई निश्चित समय दिया गया है तो उस निश्चित समय के पूरा हो जाने पर उस वस्तु को वापस कर दे। अगर समय नहीं दिया गया है तो फिर उपनिधाता जब उस वस्तु की मांग करे तब उसे वापस दे दे। इसका अगला कर्तव्य है कि उपनिधाता के अधिकार की अवहेलना ना करना। उपनिहिति का एक कर्तव्य है कि वो उपनिधाता के अधिकार की अवहेलना नहीं कर सकता है। अगर उपनिधाता अपनी वस्तु को मांगता है तो वहाँ पे इनकार नहीं कर सकता है देने से कि नहीं मैं तुमको ये वस्तु नहीं दूंगा, तुम्हारी ये वस्तु तुम्हारी नहीं है, ये किसी और की है। यहाँ पर ये ऐसा नहीं कर सकता। अगर उसको ऐसा लगता भी है कि इस वस्तु का मालिक कोई दूसरा है तब भी वो उस दूसरे व्यक्ति को नहीं दे सकता है। यहाँ पर इसे उपनिधाता को ही ये वस्तु वापस लौटानी होगी। जिस व्यक्ति ने उसको सामान दिया है, वस्तु दी है, उसे उसी को ही वापस करना होगा।
और अगला है कि वृद्धि वापस करने का कर्तव्य, यानी उपनिहिति का ये कर्तव्य है कि उसके पास जो भी उपनिधान के तौर पे वस्तु रखी है, अगर उस दौरान कोई उसमें लाभ हो जाता है या उसमें कोई वृद्धि हो जाती है तो उपनिहिति का ये कर्तव्य है कि वो ऐसी वृद्धि जो है उपनिधाता को वापस करे। जैसे गाय और उसके बछड़ा वाला हमने जो एग्जाम्पल लिया था कि उपनिधान के दौरान अगर गाय जैसे बछड़े को जन्म दे देती है तो फिर उपनि उपनिधाता सिर्फ गाय को ही वापस नहीं लेगा, वो बछड़े को भी वापस लेगा, ठीक है। तो ये इसके कर्तव्य थे। आइए अब हम देख लेते हैं उपनिहिति के अधिकार यानी Rights of bailee. तो उपनिहिति के निम्नलिखित अधिकार हैं, जिनमें पहला अधिकार है प्रतिकर पाने का अधिकार, जिसको हम कह सकते हैं कि क्षतिपूर्ति प्राप्त करने का अधिकार। अब यहाँ पे उपनिहिति को क्षति किस किस तरीके से हो सकती है। पहला तो हो सकता है कि अगर उपनिधाता उपनिधान की वस्तु में कोई कमी है, कोई खराबी है, ठीक है, अगर उसके बारे में उपनिहिति को नहीं बताता है और उसकी वजह से अगर उपनिहिति को कोई क्षति हो जाती है, जैसे घोड़ा अगर जैसे का अगर खा को घोड़ा उधार के तौर पे दे रहा है घुड़सवारी करने के लिए, लेकिन उसको मालूम है कि उसका जो घोड़ा है वो पागल है, उसको नहीं बताता है, और उसके बाद में जब उपनिहिति उस घोड़े पे सवारी करता है उसको पटक देता है उठा के, या उसको फेंक देता है, या फिर उसके ऊपर हमला कर देता है, अटैक कर देता है, तो उसकी वजह से जो उसको नुकसान हुआ, तो ये नुकसानी वो उपनिधाता से प्राप्त कर सकता है। और किस तरीके से क्षति हो सकती है, जैसे कि कभी-कभी उपनिधाता को अधिकार नहीं होता है कि वो किसी वस्तु का उपनिधान कर सके, ठीक है, लेकिन फिर भी अगर कर देता है वो और उसके पश्चात अगर उपनिहिति को कोई क्षति या नुकसान हो जाता है तो वहाँ पर वो भी नुकसानी जो है उपनिधाता से प्राप्त कर सकता है। या कभी-कभी उपनिधाता निश्चित समय के पहले ही वस्तु को मांगने लगता है और अगर उसके पश्चात उसको कोई क्षति या नुकसान हो जाता है तो वहाँ पर भी वो उससे क्षति वसूल कर सकता है, यानी क्षतिपूर्ति जो है वसूल कर सकता है, प्रतिकर प्राप्त कर सकता है, यानी जो भी उसको नुकसान हुआ है उसके बदले में वो भरपाई प्राप्त कर सकता है। अब यहाँ पर जो दूसरा इसका अधिकार है खर्च तथा पारिश्रमिक पाने का अधिकार। यहाँ पे अगर उपनिधान की संविदा के अंतर्गत उपनिधाता तथा उपनिहिति के बीच में ये शर्त तय होती है कि उपनिधाता उपनिहिति को उपनिधान के लिए कुछ धन देगा, तो उपनिहिति को यहाँ पे ये अधिकार प्राप्त हो जाता है कि वो ऐसे धन को वसूल कर सकता है। जैसे वही टेलर वाला एग्जाम्पल देते हैं, जैसे आप टेलर को शर्ट सिलने के लिए देते हो, अब वो आपसे कहता है कि ये मैं एक शर्ट जो है पाँच सौ रुपये की सिलता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे उपनिहिति का ये अधिकार है कि जब तक आप उसको पाँच सौ रुपये दे नहीं देते हो, उसके शर्ट सिलने का जो मेहनताना जो पारिश्रमिक है, जब तक आप उसको दे नहीं देते हो तब तक वो आपकी शर्ट वापस नहीं करेगा, ठीक है। तो यानी जो उपनिहिति होता है इसका दूसरा ये अधिकार होता है कि उसका जो मेहनताना है, जो उसने उसका जो पारिश्रमिक है वो आपसे वसूल कर सकता है, यानी वो उपनिधाता से वसूल कर सकता है।
लेकिन यदि उपनिधान की संविदा में इस तरीके का कोई करार ही नहीं है कि उपनिधाता उपनिहिति को कोई खर्च या पारिश्रमिक देगा, तो वहाँ पर उपनिहिति उस उपनिधान की वस्तु में जो भी आवश्यक या मूलभूत खर्चे करता है तो उसे यानी उपनिहिति को ऐसे खर्चों को प्राप्त करने का अधिकार है। जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, का जो है वो खा के पास अपना घोड़ा कुछ दिनों के लिए छोड़ करके जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर खा जो है उस घोड़े को खाना पानी तो देता ही है, साथ में बीच में कभी अगर बीमार भी हो जाता है तो उसे डॉक्टर के पास ले जाता है, दवा कराता है अपने पैसे अपने खर्चे से, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो का है जब ये लौट कर वापस आता है शहर में, तो ये खा के पास ये अधिकार है कि जितना भी उसने घोड़े के ऊपर खर्च किया है, जो भी आवश्यक और मूलभूत जो भी खर्चे थे, ये खर्चे जो है वो का से वसूल कर सकता है। तो इसमें कह सकते हैं इसका दूसरा अधिकार जो है वो खर्च तथा पारिश्रमिक पाने का अधिकार है। यहाँ पर इसका अगला जो अधिकार है तो वो ये है कि उपनिहिति का उपनिधान की वस्तु पर धारणा अधिकार। धारणा अधिकार यानी इसके नाम से ही आपको पता चला है धारण करने का अधिकार। यहाँ पर उपनिहिति को एक और अधिकार प्राप्त है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि उपनिधाता उपनिहिति के पैसे वापस नहीं करता, यानी इस पैसे से मतलब उसका जो भी मेहनताना है, जो भी उसकी फीस है, जो भी उसने उस वस्तु में जो खर्च किए, अगर उपनि उपनिधाता ऐसे खर्चों को वापस नहीं करता है, उपनिहिति को देता नहीं है, तो यहाँ पर उपनिहिति के पास एक अधिकार हो जाता है कि उपनिधाता की जो भी वस्तु उसके पास रखी है उस पर वो अपना कब्जा बनाए रख सकता है, यानी उसको अपने पास तब तक रख सकता है जब तक कि उसके सारे खर्चे जो है उसको मिल ना जाए। जैसे टेलर को अगर आप शर्ट के पैसे नहीं देते हो, उसकी सिलाई के पैसे अगर नहीं देते हो, तो उसके पास ये अधिकार है कि वो आपकी शर्ट को अपने पास रख सकता है जब तक आपकी शर्ट रखे रहेगा अपने पास, जब तक आप उसकी फ़ीस या उसका जो भी पैसा है वो उसको नहीं देते हो, ठीक है, उसका मेहनताना जब तक आप उसको नहीं देते हो। अब यहाँ पर दो टाइप के धारणाधिकार होते हैं। पहला जो धारणाधिकार होता है वो विशिष्ट धारणाधिकार होता है। इसको क्या कहते हैं? विशिष्ट धारणाधिकार, जो कि केवल दर्जी, सुनार या ड्राई क्लीनर को ही प्राप्त है। इसमें क्या होता है, विशिष्ट धारणाधिकार का मतलब क्या होता है कि जहाँ पर उपनीति किसी एक विशेष वस्तु को ही अपने कब्जे में रख सकती है। जैसे जो दर्जी है वो उस सिर्फ कपड़े को अपने पास रख सकता है जो उसको सिलने के लिए दिया गया था, या जिसका मेहनताना भी उसको नहीं मिला, यानी जिस कपड़े की सिलाई उसको भी नहीं दी गई है, तो वो केवल और केवल उस कपड़े को ही अपने पास रख सकता है। जैसे ड्राई क्लीनर जो होता है वो केवल उस वस्तु को अपने पास रख सकता है, यानी उस वस्तु को अपने कब्जे में रख सकता है जो उसको ड्राई क्लीनिंग के लिए दिया गया है, जब तक कि उसका पैसा जो है उसको उपनिधाता नहीं दे देता है। तो विशिष्ट धारणाधिकार के नाम से ही समझ में आ रहा है कि जहाँ पर किसी एक विशेष वस्तु में कब्जा रखना, यानी किसी एक विशेष वस्तु को अपने कब्जे में रखना, ठीक है।
और दूसरा क्या होता है, साधारण धारणा अधिकार। साधारण धारणा अधिकार क्या होता है? साधारण धारणा अधिकार जो होता है इसके अंतर्गत उपनिहिति को उपनिधाता की कोई भी वस्तु जो भी उसके पास है उसको रोकने का अधिकार होता है, भले ही कार्य किसी अन्य वस्तु के संबंध में हुआ हो। याद रखिएगा कि जो साधारण धारणा अधिकार होता है, यहाँ पर उपनिहिति को ये अधिकार होता है कि वो कोई भी वस्तु को अपने पास रोक करके रख सकता है जब तक कि उसके सारे पैसे जो है उसको मिल नहीं जाते हैं। जो भी उपनिधाता के पास जो भी उधार है वो जब तक उसको पूरा वापस पैसा नहीं मिल जाता तब तक उपनिधाता की वो कोई भी वस्तु को अपने पास रोक करके रख सकता है अपने कब्जे में। लेकिन विशिष्ट धारणा अधिकार में क्या था कि वो केवल और केवल उसी वस्तु को रख सकते थे जिसके संबंध में संविदा हुई थी, ठीक है, जिसके संबंध में काम करना था। ओके, चलिए, और ये याद रखिएगा जो साधारण धारणा अधिकार है कुछ ही लोगों को प्राप्त है, जैसे बैंकर यानी बैंक को, बीमा के जो दलाल होते हैं उनको, एडवोकेट जो होते हैं हाई कोर्ट के एडवोकेट उनको ये प्राप्त है, और आढ़तिया, ये इन लोगों को ही ये केवल धारणा अधिकार प्राप्त है। और यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा जो विशिष्ट धारणा अधिकार है ये धारा 170 में इसके बारे में प्रावधान किया गया है, और जो साधारण धारणा अधिकार है इसके बारे में 171 में प्रावधान किया गया है, ठीक है, आप ये भी लिख सकते हो। इसके बाद आपका उपनिहिति का जो अंतिम अधिकार है वो है वाद लाने का अधिकार, यानी यदि किसी व्यक्ति ने उपनिधान की वस्तु को उपनिहिति से गलत ढंग से प्राप्त कर लिया है तो यहाँ पे धारा 180 में दिया गया है कि उस सामान को वापस पाने हेतु उपनिहिति को उस व्यक्ति के विरुद्ध वाद लाने का अधिकार प्राप्त है, ठीक है। तो ये आपका याद रखिएगा आप लोग, धारा 180 में इसके बारे में कहा गया है, ठीक है, उपनिहिति को वाद लाने का अधिकार है। ओके, तो ये इसके अधिकार थे और हम लोगों ने कर्तव्य देख लिए। अब हम इसके आगे नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे अगली क्लास में, जो कि हमारा गिरवी होगा, और वो भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से हम लोग उस टॉपिक को समझने वाले हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट में इसका फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।